अंगूठा को इंग्लिश में क्या कहते हैं और शरीर के कुछ और अंगों को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। अंगूठे को इंग्लिश में Thumb कहा जाता है, T H U M B thumb. उंगली को इंग्लिश में Finger कहते हैं, F I N G E R finger. हाथ को इंग्लिश में Hand कहा जाता है, H A N D hand. हथेली को इंग्लिश में Palm कहते हैं, P A L M palm. कलाई को इंग्लिश में Wrist कहा जाता है, W R I S T wrist. कंधा इंग्लिश में Shoulder कहलाता है, S H O U L D E R shoulder. कोहनी को इंग्लिश में elbow कहते हैं। घुटने को इंग्लिश में knee कहा जाता है। एड़ी को इंग्लिश में heel कहते हैं। टखना इंग्लिश में Ankle कहलाता है। और कमर को इंग्लिश में क्या कहते हैं, अगर आप जानते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।